हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे infinix Zero 8i के हार्ड रीसेट सिस्टम के बारे में। अगर आप लोग को और भी अच्छा रिस्पांस रहा हमारे, जैसे कि हमने जो सीरीज़ चलाया था, जैसे जो भी लेटेस्ट डिवाइस लॉन्च होता है उसके ऊपर हम वीडियोस बनाते रहते, तो अगर इस डिवाइस पे भी काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला तो हो सकता है आगे चल के आप लोगों के कमेंट्स आए तो हम आगे चल के और भी टॉपिक्स पे वीडियो बनाएं। बट ऐसा लग रहा है कि ये लास्ट वीडियो है इस टॉपिक पे, इस मॉडल पे। बट आप लोग का अगर रिस्पांस मिलेगा तो हो सकता है और भी वीडियोस अपलोड हम यहाँ पे करेंगे। आज का जो टॉपिक है वो है हमारा हार्ड रीसेट से रिलेटेड, फैक्ट्री रीसेट जिसे हम बोलते हैं, जैसे कि आप लोग को रीसेट से रिलेटेड पूरी जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले। बिना टाइम इसके वीडियो को स्टार्ट कर देगा। इस सबसे पहले क्या करें, सेटिंग ओपन करना है। आप लोग को सिंपली रीसेट वाली सेटिंग में आ जाना है, बैकअप एंड सेट आ जाता है। और एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूँ, जब भी आप लोग अपने फ़ोन को रिस्टोर करते हैं उससे पहले आप लोग बैकअप ले लीजिएगा, जिसमें क्या होगा कि आप लोगों को फ़ोन शिफ्ट करने में ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ पे न आए। तो ये आप बात आप लोग मेरी ज़रूर ध्यान दीजिएगा। बैक करना है आप लोगों को, बैकअप लेने के बाद आप लोगों को इरेज ऑल डाटा लास्ट वाला जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देना है। लगभग पाँच ऑप्शन यहाँ पे हमें अवेलेबल मिल जाते हैं। टाइप ऑफ हमें रिसेट के यहाँ पे फीचर्स प्रोवाइड किया जाते हैं। फर्स्ट ऑप्शन की मदद से आप लोग जो है रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली, इसमें क्या होगा कि आप लोग अपने फ़ोन में जो सेटिंग्स रहती है वो सेटिंग्स को यहाँ पे रीसेट कर सकते हैं। जो भी आप लोगों ने फीचर, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आप लोगों को काफ़ी अच्छा एग्जांपल दूँ तो जैसे आप लोगों ने सेटिंग में कुछ भी इधर से उधर किया होगा या फिर जो भी सेटअप किया होगा इधर उधर फीचर को, वो सारे के सारे डिफ़ॉल्ट में यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन की मदद से आप लोग कर सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन है erase downloaded apps and their data. उसमें क्या होगा कि आप लोग जो भी application play store app store से जो भी डाउनलोड किया होगा वो सारी की सारी एप्लीकेशन यहाँ पे डिलीट हो जाती है और उसका डाटा भी यहाँ पे चले जाता है। इसमें इंक्लूडेड रहता है आप लोग का मतलब photo, music and other non app, वहाँ पे कुछ नहीं रहता, मतलब कि वो रिटर्न हो जाती है, उसका कोई लफड़ा नहीं रहता। तो ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। थर्ड ऑप्शन सबसे मेन ऑप्शन है, जैसे कि हमने टॉपिक में डाला था, टाइटल में डाला था, हार्ड रीसेट। मेन कहो तो इसी को बोलते हैं हार्ड रीसेट। इसमें क्या रहता है कि भाई आप लोग का एग्जाम्पल अच्छा मैं आप लोग को दूँ तो जैसे आप लोग नया फ़ोन परचेज़ करते हैं उस टाइम पे जैसे खाली फ़ोन रहता है ना आप लोगों की, भाई आप लोग को सिम कार्ड सेटअप करना है, ईमेल आईडी डालना पड़ेगा, फ़ोटोज़ डालो, वीडियोज़ डालो, म्यूज़िक डालो, अपने हिसाब से जो भी भरना है आप लोग डाटा भर सकते हैं। तो उस थर्ड ऑप्शन की मदद से आप लोग अपने फ़ोन को एकदम नया बना सकते हैं। नया बनाने का मतलब है पूरा का पूरा आप लोग के फ़ोन का डाटा ख़त्म हो जाएगा, ईमेल आईडी से लेके कॉन्टैक्ट, मैसेज, इसमें इंक्लूडेड फ़ोटो वीडियोस रहता है, आप लोग का स्टोरेज पूरा खाली हो जाएगा। तो ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। फोर्थ वाला ऑप्शन है erase contact and calls long stored on this phone. इसमें क्या होगा कि आप लोग के फ़ोन में जो कॉन्टैक्ट रहते हैं, जिस कॉल लॉग्स हो गया, जिसको कॉल लगाया आप लोगों ने, वो सारा का सारा यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। फिफ्थ वाला ऑप्शन है एसएमएस से रिलेटेड। इसमें आप लोग ने जिसको भी एसएमएस किया होगा या फिर जिसका भी एसएमएस आया होगा वो सारे के सारे यहाँ पे डिलीट यहाँ पे हो जाता है, जो भी आप लोग के फ़ोन में स्टोर्ड रहता है, ठीक है ना। सो गाइस, मैंने हो सकता है आप लोग एकदम आसान तरीके से बताया होगा एंड उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.